विद्यार्थियों, हम भारत का वैभवपूर्ण अतीत की श्रृंखला में आगे चल रहे हैं और इस श्रृंखला में आज का जो वीडियो है वह हम धर्मेतर साहित्य के ऊपर चर्चा करेंगे। जैसा कि पूर्व में हमने बात कर ली थी कि भारतीय साहित्य के मुख्य रूप से दो स्रोत हैं, धार्मिक और पुरातात्विक। साहित्य के क्षेत्र में धर्मेतर साहित्य के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। प्राचीन भारत में धर्म के अतिरिक्त अन्य विषयों पर लिखा गया साहित्य धर्मेतर साहित्य कहलाता है, जिसको पुनः हम निम्न उपभागों में बांटेंगे। नंबर एक, ऐतिहासिक ग्रंथ। दो, अर्ध ऐतिहासिक साहित्य। तीन, विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथ। चार, क्षेत्रीय साहित्यिक और पांच, विदेशी यात्रियों के विवरण। प्रश्न नंबर इकतालीस, ऐतिहासिक ग्रंथों के उदाहरण बताइए। यहाँ पर हम लेखक और पुस्तक दोनों के नामों को साथ में लेकर चलेंगे। आपको मैं बता देता हूँ कि इतिहास के विद्यार्थियों को कुछ विशेष पुस्तकें हैं, उनके लेखकों के नाम और पुस्तकों के नाम याद कंठस्थ होने चाहिए। उसी श्रृंखला में प्रश्न आएंगे और आपको इनको कंठस्थ करना है। बार बार दोहराएं, मेरे वीडियो को बार बार सुनें तो आपको ये ग्रंथ याद हो जाएंगे। आप भविष्य में कोई प्रतियोगी परीक्षा देते हैं तब भी ये आपके वहाँ पर बहुत मदद करेंगे। तो अपन शुरू करते हैं। लेखक और पुस्तकों के नाम साथ चलेंगे। पहली पुस्तक, उसका लेखक है कल्हण, पुस्तक का नाम राजतरंगिणी। लेखक विष्णुगुप्त या Chanakya, पुस्तक का नाम है अर्थशास्त्र। लेखक बाणभट्ट, बाणभट्ट द्वारा रचित पुस्तक का नाम है हर्षचरित। लेखक वाक्पति, वाक्पति द्वारा रचित पुस्तक का नाम है गौड़वहो। लेखक विलहन और विलहन द्वारा रचित पुस्तक का नाम है विक्रमांक देव चरित। जयसिंह द्वारा लिखित पुस्तक कुमार चरित। नयनचंद द्वारा रचित पुस्तक हमीर महाकाव्य। पद्मगुप्त द्वारा रचित पुस्तक नवशशांक चरित्र। बल्लाल द्वारा रचित पुस्तक भोज चरित। जयानक द्वारा रचित पुस्तक पृथ्वीराज विजय। निम्न पुस्तकें जो थी वह ऐतिहासिक ग्रंथों के उदाहरण के रूप में बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्नों की अगली कड़ी में प्रश्न नंबर बयालीस, राजतरंगिणी नामक ग्रंथ में किसका उल्लेख है? या हमसे पूछा जाए कि राजतरंगिणी पर टिप्पणी लिखिए। उत्तर, राजतरंगिणी विशुद्ध ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसकी रचना कल्हण ने 1150 ईस्वी में की। आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, इसमें प्राचीन समय से 12वीं शताब्दी तक के कश्मीर के इतिहास का परिचय हमें प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर तैंतालीस, अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ पर टिप्पणी लिखिए। हमने पूर्व में भी पढ़ा था, अर्थशास्त्र की रचना Chanakya ने की है।
Chanakya के उपनाम भी हैं। Chanakya को विष्णुगुप्त या Kautilya के नाम से भी जाना जाता है। अर्थशास्त्र में मौर्यकालीन राजप्रबंध, अर्थव्यवस्था, सामाजिक व धार्मिक जीवन की विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर चौवालीस, विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथ से क्या तात्पर्य है? विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथ किसे कहते हैं? उत्तर, विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथों में अनेक नाटक, व्याकरण ग्रंथ, टीका, काव्य, कथा साहित्य एवं कोश की रचना की गई है, जिनमें उस समय के शासकों की सामाजिक व धार्मिक नीतियों की जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्नों की कड़ी में अगला प्रश्न, प्रमुख विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथों के उदाहरण दीजिए। अभी हमने पूर्व में विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथों की परिभाषा को अच्छे से पढ़ा था, उसी के कुछ उदाहरण हम यहाँ पर ले रहे हैं। पूर्व की भांति लेखक व पुस्तक साथ में होंगे, पहले लेखक का नाम लिया जाएगा फिर पुस्तक का नाम। आप यहाँ पर डिस्प्ले पे भी साथ के साथ देखेंगे, पुस्तक लेखक दोनों के नाम यहाँ पर साथ में चलेंगे। पाणिनि कृत अष्टाध्यायी, दूसरी पुस्तक पतंजलि कृत महाभाष्य, कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्नि मित्रम, विशाखदत्त द्वारा रचित मुद्रा राक्षस, शूद्रक द्वारा रचित मृच्छकटिकम, विज्ञानेश्वर द्वारा रचित मिताक्षरा, कामदक द्वारा रचित नीतिसार, विष्णु शर्मा द्वारा रचित panchtantra, गुणाढ्य द्वारा रचित वृहत कथा, सोमदेव द्वारा रचित कथा सरित सागर और अमर सिंह द्वारा रचित अमरकोश। ये कुछ पुस्तकें थी जो विशुद्ध साहित्यिक ग्रंथों की श्रेणी में आती है। विशुद्ध साहित्यिक श्रेणी के ग्रंथों के बाद में हम क्षेत्रीय साहित्य के बारे में अध्ययन करेंगे। क्षेत्रीय साहित्य कहते किसे हैं? भारत विविधताओं का देश है, अलग-अलग राज्य हैं। इन राज्यों को अलग-अलग क्षेत्रों की दृष्टि से हम बांटते हैं। महाराष्ट्र, राजस्थान, बंगाल, तमिलनाडु, सभी भागों की, सभी प्रांतों की अलग-अलग भाषाएं हैं, अपनी अलग-अलग पहचान है। उन्हीं पहचान के आधार पर साहित्य की रचना की गई है जो क्षेत्रीय साहित्य की श्रेणी में आता है। इसी कड़ी में प्रश्न नंबर छियालीस, संगम साहित्य किसे कहते हैं? उत्तर, प्राचीन तमिल भाषा के साहित्य संगम साहित्य कहलाते हैं। इस साहित्य के प्रणेता अगस्त्य ऋषि थे। कृष्ण देव राय विजयुम पर टिप्पणी लिखी है। यह एक पुस्तक का नाम है, पुस्तक का नाम है कृष्ण देव राय विजयुम। उत्तर, कृष्णदेव राय विजयुम विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय की उपलब्धियों की जानकारी देती है। इस पुस्तक के लेखक धूर्जटी हैं।
प्रश्न नंबर 48, राजस्थानी साहित्य के उदाहरण दीजिए। अभी हमने पूर्व में क्षेत्रीय साहित्य की हम बात कर रहे हैं, उसी क्रम में राजस्थानी क्षेत्र के, राजस्थान क्षेत्र के साहित्य कौन कौन से हैं जो विशेष उल्लेखनीय है। पूर्व की भांति लेखक और पुस्तक का नाम चंद बरदाई कृत Prithviraj raso. और आप जानते हैं इस पुस्तक में चंद बरदाई ने महान पृथ्वीराज चौहान के बारे में उल्लेख किया है, उनके जीवन वृत्तांत के बारे में बताया है। पद्मनाभ कृत कान्हड़दे प्रबंध। अगली पुस्तक बीठू सुजा कृत राव जैतसीरो छंद। सूर्यमल मिश्रण रचित वंश भास्कर, मोहनोत नैणसी द्वारा रचित नैणसी की ख्यात और बांकीदास द्वारा रचित बांकीदास की ख्यात। ये कुछ पुस्तकें थी जो राजस्थानी साहित्य में अपना विशेष महत्व रखती है। विदेशी साहित्य पर चर्चा करेंगे, विदेशी यात्रियों के विवरण पर चर्चा करेंगे, जो मुख्य रूप से हमारे पास तीन भागों में है, यूनानी, चीनी व तिब्बती। भारत में भारत एक महान राज्य रहा है, महान देश रहा है, गुरु की भांति पूजा जाता रहा है। बाहर के यात्रियों ने यहाँ पर आकर अध्ययन अध्यापन का कार्य किया है। प्रश्न नंबर उनपचास, इंडिका पर टिप्पणी लिखी है। उत्तर, यूनानी राजदूत मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था, उसने इंडिका की रचना की। इस पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्य के शासन की सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक व राजनीतिक स्थितियों का वर्णन हमें प्राप्त होता है। मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी के लिए पुस्तक बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न नंबर 50, प्रमुख यूनानी साहित्य के उदाहरण दीजिए। तो यहाँ हम कुछ पुस्तकों के नाम लिखेंगे जो यूनानी साहित्य के रूप में जानी जाती है। पूर्व की बात ही लेखक और पुस्तक का नाम। पहली पुस्तक लेखक टॉलमी द्वारा रचित भूगोल, प्लिनी दी एल्डर द्वारा रचित नेचुरल हिस्ट्री, एरिस्टोबुलस द्वारा रचित हिस्ट्री ऑफ the war और स्ट्रेबो द्वारा रचित भूगोल। ये कुछ पुस्तकें थी जो भारतीय इतिहास की जानकारी देती है। प्रश्न नंबर 51, प्रमुख चीनी यात्रियों के नाम बताइए जिन्होंने भारत की यात्रा की। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूर्व में भी परीक्षा में पूछा गया है, कंपटीशन की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से चार चीनी यात्रियों की हम बात करेंगे। नंबर 1 फाह्यान, 2 सुंगयून, 3 ह्वेनसांग एवं 4 इत्सिंग। प्रश्नों की कड़ी में अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 52, यात्रियों का राजकुमार किस चीनी यात्री को कहा जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूर्व में भी पूछा गया है। उत्तर ह्वेनसांग, जो कि 629 ईस्वी से 644 ईस्वी तक भारत के महान शासक हर्षवर्धन के समय में भारत में था, उसे चीनी यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है।
प्रश्न नंबर तिरपन, ह्वेनसांग भारत कब आया? उसकी पुस्तक का नाम बताइए। तो अभी हमने पूर्व में चर्चा की है, ह्वेनसांग भारत में छह सौ उनतीस से लेकर छह सौ चौवालीस ईस्वी तक हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था और उसके द्वारा रचित पुस्तक का नाम है सी यू की। और इस पुस्तक के माध्यम से हर्षवर्धन के शासनकाल के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर चौपन, फाह्यान भारत कब आया? उत्तर, गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में सन तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से चार सौ चौदह ईस्वी तक फाह्यान भारत में रहा था और फाह्यान द्वारा रचित साहित्य के माध्यम से चंद्रगुप्त द्वितीय के समय की हमको जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर पचपन, इत्सिंग ने भारत की यात्रा कब की? उत्तर, सातवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में छह सौ बहत्तर ईस्वी से छह सौ अट्ठासी ईस्वी तक इत्सिंग नामक चीनी यात्री भारत में रहा था। अब हम कुछ चिन्ह तिब्बती वृत्तांत के बारे में भी अध्ययन करेंगे। प्रश्न नंबर छप्पन, तारानाथ द्वारा रचित पुस्तकों के नाम बताइए। तारानाथ एक तिब्बती इतिहासकार रहे हैं, उनके द्वारा रचित दो मुख्य पुस्तक हैं, पहली कंग्यूर व दूसरी तंग्यूर। दोनों ही तिब्बती साहित्य की पुस्तकों से भारत के इतिहास के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर सत्तावन, मिडास ऑफ गोल्ड पर टिप्पणी लिखी है। उत्तर, मिडास ऑफ गोल्ड एक पुस्तक है, मसूदी द्वारा रचित है और इस पुस्तक में भारत का राज्य स्थल व समुद्र दोनों पर था, इस बात का उल्लेख हमें प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर अट्ठावन, चचनामा में किसका वर्णन है? चचनामा भी एक पुस्तक है, इसमें वर्णन किसका है? उत्तर, चचनामा पुस्तक में सिंध के इतिहास का उल्लेख हमें प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर उनसाठ, सुलेमान नबी ने किसके बारे में लिखा है? सुलेमान नबी एक साहित्यकार हुआ है, लेखक हुआ है। उत्तर, सुलेमान नबी ने अपनी पुस्तक सिलसिलात उल तवारीख के माध्यम से भारत में पाल व प्रतिहार शासकों के ऊपर वर्णन किया है। प्रश्न नंबर साठ, अरबी लेखक अल बेरूनी पर टिप्पणी लिखी है। उत्तर, अल बेरूनी ने अपनी पुस्तक तारीख उल हिंद में भारतीय समाज व संस्कृति पर लिखा है। इस प्रकार ये हमने अभी तक साहित्य के बारे में चर्चा की। प्रश्न नंबर इकसठ, वंशावली लेखन से क्या तात्पर्य है? उत्तर, वंशावली लेखन व्यक्ति के इतिहास को शुद्ध रूप से सहेज कर रखने की एक प्रणाली है। इसमें वंशावली लेखक प्रत्येक व्यक्ति के घर जाकर प्रबुद्ध व्यक्तियों की उपस्थिति में संक्षेप में सृष्टि रचना से लेकर उसके पूर्वजों की ऐतिहासिक, सामाजिक, आर्थिक व धार्मिक घटनाओं का वर्णन करते हुए उस व्यक्ति का वंश क्रम हस्तलिखित पोथियों में दर्ज करता है।
तो वंशावलियों में लेखक हाथ से लिखी हुई पुस्तकों में वर्णन करता है और उसके माध्यम से हमें उसके पूर्वजों की जानकारी मिलती है। प्रश्नों की कड़ी में अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बासठ, कौन से मामले में भारतीय न्यायालय ने वंशावलियों व बहियों को एक साक्ष्य के रूप में मान्यता दी है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। वंशावलियों को साक्ष्य के रूप में माना गया है। उत्तर, जगदीश प्रसाद बनाम Sarvan Kumar A I R P and H मामले में न्यायालय ने पंडों द्वारा रचित वंशावलियों व बहियों को साक्ष्य के रूप में स्वीकार किया है। प्रश्न नंबर तिरसठ, वंशावलियों का महत्व बताइए। क्या महत्व है वंशावलियों का? उत्तर, वंशावलियों के माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति को अपनी परंपरा, संस्कृति, मूल निवास, विस्तार, वंशकर्म, कुल धर्म व गोत्र, पूर्वजों के नाम इत्यादि के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो विद्यार्थियों, अभी तक हमने साहित्यिक स्रोतों का अध्ययन कर लिया है। मैं मानता हूं कि इन प्रश्नों के माध्यम से आप निश्चित रूप से अपने ज्ञान में वृद्धि करेंगे। अगले वीडियो में हम पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।